बिसमिल्लार रह्माल रहीम असलाम अलेकम दियर स्टुडेंट्स मैं नेम इस मुहम्मद फैसली और आई विल टीच यू अबोग डेटा क्मुनिकेशन एंड नेट्वर्क्स इन आवर थार्ड स्मेस्टर टूड़े दा टॉपिक विच वी आर गोईंग टॉइस इस सी चीजें अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं हम मैसे डिलिवर करते हैं हम अपनी पिक्चर्स को पोस्ट करते हैं हम मुख्लिव किसम की एप्लिकेशन को इस्तमाल करते हैं जैसा कि फेस्बुक है वाटसैप है एड्सेटर मुख्लिव किसम की आपके सामने एप्लिकेश किसें यह फिर आप इसको इंटरस्ट लेके केरी करें गे तो यह आपके लिए बड़ा हिंटरस्टिंग और एजी ली आपٌ yeni को सकते हैं तो अवार्ड सोच्ट तोपिक ऑफ्र रिए वहार जो लेक्चर का ओर है उसमें आज हम 5 आथ हम पांच स्टेप्स के ओपर बात करेंगे first one is data communication after that we will discuss about types of data communication structures फिर हम उनकी character sticks को देखेंगे और उसके बाद communication system जो है उसका एक थोड़ा सा जाइजा लेंगे फिर उसके बाद जो components है communication system के उनके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे सो first we will discuss about data communication as you know data communication so data communication is a combination of two words data and communication data क्या होता है data text की फॉर्म में हो सकता है numbers की फॉर्म में audio video image etc मुखले कि शकल में आपके पास data available है और दूसरा जो वर्ड है इसमें वो है communication का communication means exchange simply you can say तबादला अगर हम कोई भी चीज़ एक दूसरे के साथ उसका तबादला करते हैं अपने खियालात का तबादला करते हैं वो भी communication में आ जाता है तो हम यह जो topic है यह data और communication के मिलाब से है मतलब हम data को communicate करेंगे एक जगह से दूसरी जगह के उपर इसकी अगर हम definition को देखें तो definition कुछ इस तरह होगी data communication is the exchange of information from one entity to the other using a transmission media कि हम जो data communication है उसकी इतबादला देखेंगे information का एक entity से दूसरी जगह पर using transmission media जब हम इस definition को देखते हैं तो हमारे जहन में मुफलिफ questions आते हैं उसमें exchange क्या है what is information what is entity and what is transmission and what is medium यह कुछ पाँच ऐसे questions हैं जिनको हम इस पूरे course में इनके जो answers हैं उनको find करने की कोशिश करेंगे इसके बाद data communication की जो types हैं उनके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं there are two major types of data communication first one is local communication and second is remote communication बहुत ही simple सी बात है local जो आपकी आम access के अंदर हो और remote वो जो आप से थोड़ा सा distance के उपर हो तो इसी तरह इसकी definition देख लें local communication वो devices जो एक ही जगा पर या एक हमारत में हों तो वो local communication में होंगी नसाल के तोर पर हमारे college के अंदर जो मुखलिफ computers होते हैं और सारे एक ही server से data को उठा रहे होते हैं वो local communication के अंदर आता है इसके बाद बात करते हैं remote communication की तो इसमें वो devices जो एक ही जगा पर मुझूद ना हों इसका simple कह सकते हैं कि ऐसी devices जो मुखलिफ जगों पर हो उनको remote communication कहते हैं मिसाल के तोर पर एक computer पाकिस्तान में और एक किसी दूसरे मुलब में पढ़ा हो और इन में communication हो रही हो तो ये आपकी remote communication होगी structure of simple data communication system जो हमारा साथा communication system है उसका structure क्या है कि उसमें एक center होता है वो अपना message किसी भी दूसरे बंदे को send करना चाता है और वो जो दूसरा बंदा है उसको हम receiver बोलते हैं तो जो एक साथा communication system है उसमें एक पेगाम भेजने वाला होता है एक उसके अंदर पेगाम होता है और दूसरा जिसको वो पेगाम भेज रहे हैं वो बंदा होता है तो इसकी थोड़ी सी detailed form में आपको शो कर बादेता हूं communication structure में जो उसकी थोड़ी सी detailed structure है वो आपको notes के उपर भी मिल जाएगी उसमें source system मतलब जहां से data आप भेज रहे हैं उसको source कहते हैं उसमें source होगा और transmitter होगा transmitter क्या करेगा आपका जो पेगाम है वो उसको इस काबल बनाएगा मतलब उसको encode करेगा इस तर्थी में कि उसको आप किसी भी जगा के उपर किसी medium के उपर transmit कर सकें तो जो source और transmitter है यह आपके source system का हिस्सा है फिर आगे आजाता है transmission system transmission system जो है यह basically आपका जो encoded message है उसको guide करता है destination की तरफ उसको रस्ता बताने के बताता है simply उसके बाद वो जो message है आपका receiver के पास पहुंचता है वहाँ पर receiver जो है वो basically उस message को encoded form में receive करके उसको decode करता है ताके आपकी जो destination है वो उसको understand कर सके so receiver and destination is your the part of your destination system next देखते हैं जी characteristics of data communication system ये बहुत ही एहम है और ये बहुत ही जरूरी है इनको याद रखना बहुत जरूरी है बड़ी simple सी है कोई भी communication system उस वक्त तक communication system नहीं कहलाएगा जब तक कि वो इन तमाम चारों की चारों characteristics को fulfill नहीं करता तो ये सबसे पहले इसमें देख लें delivery delivery of message system has ability to deliver the message message मतलब वो system जो message को deliver करने की के एहल होगा वही मतलब इस में इस communication system का मतलब वो एक communication system कहलाएगा जैसे आप TCS एक हमारा डाग का नजाम है या कोई भी हमारा जो पाकिसान पोस्ट है वो उसको ले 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 तो वो कोई भी जो डाग का आम सादा सा नजाम है उसमें देख लें के उसमें सबसे पहले जो character sticks है वो delivery की है कि वो TCS को देख लें कि वो इस काबल है कि वो आप जो भी उसको पेगाम देंगे वो आपका पेगाम जहां आप भेजना चाहते हैं वहां वो उसको deliver करेगा all over the world secondly जो दूसरी उसकी खूसियत है timeline की system has ability to deliver the message on time मतलब आप जो message भेज रहे हैं वो वक्त के उपर वहां पर पहुंचना जरूरी है यह ability भी आपके TCS जो आम डाक का नजाम है TCS का उसके अंदर मुझूद है कि आप उसको जो भी अपना parcel letter या जो भी चीज़ आप उसको deliver करना चाहते हैं वो आपका बिल्कुल time के उपर deliver कर उसकी दूसरी जो quality है characteristic है वो ख्सूसियत जो है वो time line है जो उसकी तीसरी ख्सूसियत है जो communication system में होनी जरूरी है वो है उसकी accuracy कि system has ability to deliver the message accurately मतलब उसमें कोई interruption ना करे उसमें कोई किसी किसी किसम की changes ना करे जैसा message भीजा गया है वो बिल्कुल वैसा ही message आपकी destination तक पहु यह भी जो ख्सूसियत है यह TCS में यह हमारे जो भी आम डाग के नजाम है उसके अंदर मुझूद है तो communication system का जो तीसरा तीसरी क्रेक्टर स्टिक है वो है accuracy नंबर four के उपर आते हैं जो इससे सबसे last पर है उसे जीटर कहते हैं यह भी बड़ी एहम है system has ability to deliver message in sequence के जो system है हो इस काबल हो कि जो आपका message है वो उसको sequence के अंदर deliver करें मतलब उसमें variations ना आएं वो जिस तरतीब से भेजा गया है वो उसी तरतीब से आगे जाके नुसूल हो basically हमारे जो computer system में communication होती है उसमें अगर राडियो और वीडियो का देखा जाए तो यह continuous transmission होती है और इसमें ज में receive होंगे अगर sequence में disturbance आ गई तो आपका message जो है वो सही नहीं रहेगा तो यह भी एक आपके communication system के बड़ी ही एहम characteristics है इसके बाद next slide जो है उसमें हम discuss करते हैं components of data communication system data communication system जो simply है उसमें पांच components होते हैं number one is sender sender the device that sends message such as आप कह सकते हैं कि उसमें computers हो सकता है workstation हो सकता है आपका mobile phone हो सकता है कोई भी device जो message को send कर रही है वो उसका पहला component है sender का second number के उपर message आ जाएगा वो information या data जो आप send करना चाहरे हैं communication के बड़ी इंफोमेशन और data that can be communicated is called message उसमें text भी हो सकता है videos, audio, numbers, etc, image कुछ भी आप किसी भी किसम का message हो है वो deliver कर सकते हैं, तीसा component है medium का, medium basically क्या है physical path that a message uses to travel from the center to the receiver is called medium वो रस्ता जिसके उपर आपका message एक जगा से दूसरी जगा तक sender से receiver तक travel करता है वो रस्ता आपका medium कहलाता है वो copper cable हो सकती है, quixial cable हो सकती है, medium wireless भी हो सकता है, मतलब गयर तार के भी हो सकता है चौते नमबर के उपर protocol आजाता है, protocol बहुत ही important है, इसके उपर भी मुजीद detail में बहस की जाएगी, तमाम के उपर detail में बहस की जाएगी protocol basically set of rules, governed communication, मतलब वो rules जो communication करने के लिए दोनों parties में ज़रूरी हैं, उनको पता हो, वो दोनों की languages सेम हों, जैसे both speaks same language etc, ये उनके protocols हैं नमबर पांच के उपर receiver आ जाता है, receiver device that receives message, वो device जो आपके message को receive करती है, वो receiver कहलाती है, इसमें सबसे important जो है, वो आपका protocol को understand करना है, ये आपके लिए निया word है, communication system के हवाले से, ये था हमारा आज का lecture, हम इसको थोड़ा सा review कर लेते हैं, आज का lecture को, जिसमें सबसे पहल मतलग discuss किया, data communication जो है, इसमें, जो हम देखते हैं, कि हमारा data जो है, वो एक जगा से दूसरी जगा के उपर travel करता है, इसको हम data communication कहा देते हैं, फिर secondly हमने उनकी communication structure जो है, उसकी types को discuss किया, वो दो होती हैं, जिसमें local communication आ जाती है, और remote communication आ जाती है, फिर हमने बात की character sex of data communication के मतलग, जो character sex है, वो data communication system की वो चार है, उन चार character sex में सबसे पहली जो है, वो delivery है, कि जो message है, वो आपने, उसमें deliver करने की ability हो, दूसरी character sex जो है, वो time line के related है, कि वो बिल्कुल time के उपर deliver होना चाहिए, तीसरी जो उसकी खसूसियत है, वो accuracy की है, कि जैसा हम message भेज है, destination के उपर बिल्कुल वैसा message ही receive हो, उसमें कोई errors ना हो, उसके बाद, जो चोथी उसके अंदर खसूसियत पाई जाती है, वो है, jitter की, jitter जो है, वो basically sequence of your data है, कि जिस sequence के साथ बेजा जाए, communication के बाद, वैसा ही, उसी sequence के उपर जो है, वो आपका data receive हो, फिर हमने communication system की एक सिंपल सी diagram देखिए, जिसमें एक sender होता है, वो एक message को किसी भी media के उपर, या medium के उपर, उसको send करता है, destination की तरफ, और वो destination है, वो basically receiver कहलाती है, तो इन, पूरे communication system को हम next lecture के अंदर भी elaborate करेंगे, जो हमारा actual outlines है, उसमें भी हमारा इसी किसम का पहला topic है, उसके बाद हमने इस communication system में जो हमारे components इस्तमाल जो होते हैं, communication system में पाँच components हैं, उनको shortly discuss किया है, कि उसमें एक sender होता है, जो data को send करता है, उसमें एक receiver होता है, जो data को receive करता है, उसके बाद medium होता है, protocol होता है, और message होता है, तो ये आज का हमारा lecture था, उमीद है कि आपको समझागी होगी, बाकि अगर आपके जो भी questions होंगे वो हम, next lecture के शुरू में उसको discuss करेंगे, शुक्रिया अजिए, अल्ला आफेज.